नवश्कार मैं हूँ सुक्रदी इरोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है मूत्र नली में संकुचन से हर उम्र के महला और पुरुष प्रभावत होते हैं इस बीमारी में पेशाब में जलन, खून और मवाद आने लगता है सबसे एहम बात यह है कि लोग से गंभीरता से नहीं लेते जबकि इसमें लापरवाही बरतने पर संक्रमण से किड्नी फेल होना आकता है एक्सपर्स की माने अगर पेशाब की धार कम हो जाए पेशाब करने में जादा वक्त और जोर लगाना पड़े तो समझ ले कि मूत्र नली का संक्री होती जा रही है कई बार संक्रमण की वज़े से मूत्र नली का खराब हो जाती है कभी-कभी यूरीन इंफेक्शन, चोट, पेशाब के रास्ते में लंबे वक्त तक नली पड़ने और असुरक्षत यौन संबंद से भी ये परिशानी होती है ऐसे में ततकान नियूरोलोजिस्ट से संपर्क करें और यूरीन कल्चर करवाएं डॉक्टर्स की माने तो नैशोद में ये पता चला है कि मूत्र संक्रमण का इलाज यूरित्रोप्लास्टी विधी से सर्जरी संभव है इस सर्जरी में मूत्र नलिका का निर्माण गाल और होट के अंदर के उतक यानि की म्यूकोजा से किया जा सकता है उमेद करते हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले